साथी health जन्नी ज़रूरी है, उन्ना ही ज़रूरी है, साथी body दे उन symptoms नुपस्टान ना ज़ेडे ताम मिल दे हैन, ज़त बोडीच कुछ abnormal हो रहा हो वे उन symptoms नुपस्टान ना ते timely treatment करना बहुती ज़रूरी है एहो जही एक medical condition है, ज़ेदा ना है BPH, यानि की benign prostate hypoplastia आज असी उदे बारे चर्चा करनी है ते स्वागत करना है उन तीन उगे में माना दा जड़े सार्देनार बैके इदे बारे चर्चा करने है सद पहले दॉक्तर हैं वरिंदर सागर, सागर मल्टी स्पेशिलिटी अस्पताल विच एक सलाहकार यूरॉलोजिस्ट है। नमस्कार दोस्तो, मेरा नाम डॉक्टर मनीशा हुजा है, मैं सीनियर यूरॉलोजिस्ट एंड रॉबॉटिक सर्जन हा, पोर्टिस हॉस्पिटल महाली ते विच। मेरा सब्तो पहला सवाल है कि बेनाइन प्रोस्टेट हाइपोपलीशिया की है। गदूत जिन्नों की आपा प्रोस्टेट के नेया, ये मेल्स दे विच पाए जान्दे में, फी मेल्स दे विचे नहीं हुन्दे, इनद आपा नॉर्मली साइज पंदरा तो अठारा ग्राम तक लेके चल दे हां। ये उम्र दिन नाल वद भी जान्दे हन, जिन्दे करके सान कोई दिकताविया आनला पेंदिया हैं। पर इसाड़े श्रीरदा पाग है, और इनदा मेन काम साड़े सेक्चुल फंक्शन वास्ते हुन्दा है, यानि कि इसाड़े शुक्रान वादी देख रेक कर दे हन। मेरा अगला सवाल है कि इस विकार नाल जुड़े आम लच्छन की हन। गदूत जिदो वर जान देने, जिवे की मैता अंदस्या के इनु बीपी अच केनने या, इन्दे कई की तरह दे लक्षन होंदेने, हर एक मरीच अलगलग तरह दे लक्षन हो सकतेने, जिवे की पशाब बार बार जाना, कई वरा सानु दिक्कता दी है कि सानु स्वेरे कुछ नी फील कर सकते, या, कई अनु एद्दा होंदा है कि पशाब दिकाली बड़ी पंदी है, जद तक बातरूम तक पहुंचना होंदा है, उस तो पहले-पहले की वरा पशाब लीक भी कर जानता है, या, कई वरा सानु पशाब कर दे हुए तार टुट दी है, चल दी है बार-बार दिक्कत आंदी है, या, करन तो बात सानु एही मसूस होंदा रंदा है कि शायद हाले वी अंदर पशाब पहले है, फिर आपा होर कोशिश कर दे है कि इनु बार-बार कर दिए, कई मेरी जनु ए दिक्कत दे करके ब्लीडिंग भी होंदा है, बार-बार पशाब देखन हो बार-बार मकःवे कर दिने के मेरी जनु एक शहाब वी आपनदा है, या, इन्फेक्शन लपन दिये है, जिन्दे करके आपने कपड़े मी ख्राब रहे आपनदे नेom कई दिख्टाने कotros चिड़ाँ हैं जो चच्छाब बांद भी हो जाता हैं जिनेप कुछ अनुगा थहां नुगी पाइप भॉक सकती है वहां वह कंख सकती है 5 बानोच कि भी पित किनने नाम उह और अबयाया घंच उमर वन गंदा न कि नहीं को जो थी friend पिजाव साल दी उम्र क्रॉस कर दें ते इंदी दिक्ता दे कैसे किस लक्षन आनलाब पर देने देख्या गया है कि जे आपा चाली कि साल दे कोल हां ते चार तो पंच परशन लोगों नो इस दिक्कत आदी है पर जिव जे उमर वद्धी है आपा 55 दे कोल पॉंच दे आ ते यही दिक्कत वद्ध के 45 परशन दे कोल पॉंच दी है ते 90 परशन लोग का दे लक्षन आनलाब पेंते कई लोग एस सोच देने कि शैद पशावदी दिक्तां उम्र कारके है आपा उनू इग्नूर कारदे रहने हैं और दिक्तां वद्धी आ रहन दिया है जिन्दे कारके क अपने शरीच बदलाव आ रहे हैं उन्दी आपनों जांच करानी चाहिए आपने युरॉल्जिस नों दिखाना चाहिए है ताकि टाइम रेंदे आपने इलाज करा सकीए आपने गुर्दे सई काम कर सकन ते कोई दिक्कत ना कर लोग श्रीमिरा आगला सवाल ए है कि BPH वाल पिषाब आबार जाना काली पैना लतिकल यह कपड़ें कि निकलना इन्दे करके थामधे मांध्य वीच सम्सेश लत परत कि रहा जा गांगा यह ट्रेवल करना पिदी में पुेछाहिए म्तिक्षाब करना मुघ सब्सक्राइब करके अगले दिन अपनी ड्यूटी दे जाना है ते अपना प्रोफेशन भी सब्सक्राइब कर सकते इस करके दिख्या गया है कि इस सारे दिख्या दे करके साड़ा प्रोफेशन भी साड़ी पर्सन लाइफ भी साड़ी सोशल लाइफ भी इस सारे डिस्टरब हो जाना है मेरा अगला सवाल डॉक्टर संतोष हुमार थोड़े तो है किना सारे अनू बीपी ए छोणदा जादा खत्रा है प्रोस्टेट एक ग्लैंड होती है जो पूर्सों में पाए जाती है और पूर्सों में जैसे जैसे एज 45 से उपर या 50 से उपर होती है यह प्रोस्टेट ग्लैंड बढ़ना शुरू हो जाता है बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो प्रोस्टेट ग्लैंड बढ़ने का कारण होता है जिसे प्रोस्टेट ग्लैंड को बढ़ने को बीपी एज कहते हैं या पंजाब में गदूदा भी कहते हैं बहुत सारे बड़ी में age के साथ उम्र के साथ change होते हैं जैसे testosterone की मातरा में गिरावत जो एक prus का hormones होता है उसमें जो कमी आती है और estrogen, relatively estrogen की जो मातरा बढ़ती है और बहुत सारे chemical change होते हैं बड़ी में और gland में जो की prostate gland को बढ़ने का region होता है साथ साथ कुछ कारण होते हैं जैसे किसी की family में prostate की problem है या prostate gland बहुत बढ़ा होता है या prostate cancer होता है तो उस family में prostate gland का cancer होने का chance ज़्यादा होता है तो एक herdatory भी region होता है और बहुत सारे आपके जो खाने की आदत है या alcohol होते हैं या red meat होते हैं इन चीजों के सेवन से भी prostate gland में changes होते हैं और कभी कभी ये prostate gland का cancer भी करवाता है और जैसे जैसे age बढ़ते जाते हैं prostate gland का size बढ़ते जाती है और पूरे 50 साल के population से उपर के लोगों में ले तो वन थर्ट पूर्सों में ये prostate gland का बढ़ना कुछ न कुछ पिसाब की symptoms को जनम देता है जैसे पिसाब रुख के आना बार बार आना रात में पिसाब आ जाना या पिसाब रोक नहीं पाना ये symptoms होते हैं जो बीपीएच दा निदान करन मदद कर सकते हैं जब पचास साल के उपर के प्रूस आते हैं कोई भी medical check-up के लिए तो और उनको पिसाब की symptoms होती है जैसा की symptoms हमने explain किया है तो उन्हें एक ultrasound करानी चाहिए जो की जिसमें kidney, urator और bladder के साथ साथ prostate gland के size को देखते हैं और prostate gland में देखा जाता है कि कोई median lobe है या नहीं, median lobe जिसका बढ़ा हुआ होता है prostate gland का वो पिसाब में रुकावट ज़्यादा करते हैं और पिसाब में रुकावट इतनी ज़्यादा करते हैं कि उन्हें कभी-कभी पिसाब बंद भी हो सकती है तो ultrasound में prostate gland का size के साथ ये भी देखते हैं कि median lobe बढ़ा हुआ है या नहीं, साथ में ये भी देखते हैं कि पिसाब करने के बाद bladder के अंदर पिसाब के थैली के अंदर कितनी urine बची हुई है, जिससे post-wire residue कहते हैं तो ultrasound में इन सारे information की information की ज़रुत काफी होती है, साथ ही साथ पुरुसों में ये भी देखते हैं कि उनके kidney function कैसी है, जिसके लिए renal function test होती है prostate gland जो बढ़ी हुई है, कोई भी medicine सुरू करने से पहले PSA कराने की ज़रुत होती है PSA एक blood test होती है, जिसे prostate specific antigen करते हैं ये simple सा blood test है, एदी PSA 4 से ज़्यादा होती है, तो prostate cancer होने की संभावना होती है लेकिन हर समय PSA 4 से ज़्यादा होना prostate cancer इंडिकेट नहीं करता है टक्टर साब, एक सवाल है, जड़ा की BPH ते prostate cancer विच कोई संबन्ध है? जिन पुर्फों में prostate gland बढ़ी होती है, prostate gland बढ़ने के साथ सर्फ prostate gland का cancer भी साथ में हो सकता है एक तो prostate gland जो बढ़ती है और जो रुकावर्ट डालती है उसको transitional zone काते हैं, prostate का ओ हिस्सा जो पिसाब के नली के आसपास होती है, चारो तरफ होती है उसमें BPH होते हैं और पिसाब की flow को कम करते हैं लेकिन BPH के साथ prostate cancer भी associated होता है, क्योंकि prostate gland का जो posterior region है, posterior हिस्सा है, पीछे वाला हिस्सा है, वहाँ से prostate cancer होती है तो prostate, BPH के साथ prostate cancer associated हो सकता है, हर prostate बढ़े हुए वाले patient को cancer को rule out करने की जुरुत है इसलिए treatment शुरु करने से पहले PSA देखना जरूरी होता है, क्योंकि पिसाब में रुकावट की वज़ा दोनों हो सकती है, BPH भी हो सकती है और prostate cancer भी हो सकती है और prostate cancer और BPH prostate का बढ़ना साथ साथ हो सकता है, और दोनों का treatment different है एक BPH का है, उसमें maximum patient जो होते है, medical treatment से ठीक होते हैं, कुछ patient medical treatment से ठीक नहीं होते हैं, तो सर्जिरी करने की जुरुत होती है लेकिन prostate cancer का treatment होता है, और different होता है और मेरा अगला सवाल डॉक्टर मनीश होजा थोड़े तो है, अजी है लोग का विच जीवन शैली प्रवंदन दी की पूमिका है BPH दे symptoms वाले लोग जादा करके डॉक्टर कोल नहीं जानते आम symptoms होनदे हैं जिमें frequent urination, रात नो बार बार उठना या weak urinary flow पर lifestyle management विच ज़रूरी changes करके इना symptoms नो थोड़ा improve किता जा सकता है जिमें fluid intake नो control करना, खास करके रात दे time alcohol दे, caffeine नो avoid करना थोड़ी physical activity करना, एना नल mild symptoms नो manage कीता जा सकता है पर मैं एक कहना चाहूंदा है कि lifestyle management नल हर symptom ठीक नहीं होनदा जे थोड़े symptoms severe ने, तथ उसी urologist दे को जाके check-up जरूर करवाओ क्योंकि delay करना complications cause कार सकता है डॉक्टर साब, urologist दी मुख चिंता की है, जो कि मरीज दे इलाज नो प्रवावित कर सकती है Urologist दी सब तो वड़ी concern एह हुंदी है कि patient time ते अपनी problem शेयर करे जिनना late patient on the hair condition नी वर्सन हो जानती है जिनने नाल treatment complicated हो जानता है और suddenly भी मुश्किल हो जानता है एक होर concern एह है कि patient अपने symptoms ठीक तरीके नाल explain करे कदे-कदे patient अपनी history या symptoms पूरी तरह नहीं दस दे जिनने नाल diagnosis मुश्किल हो जानता है ते treatment नो personalize करन दे विच सानो difficulty आनती है patient दी situation दे साब नाल आसी personalize कर दे है treatment नो urologist दी priority हमेशा ये हुंदी है कि patient नो best care मिले पर is the success, patientry cooperation, they trust, they depend करता है डॉक्टर साब एक तजर्वेकार माहिर होन दे नाते तुसी मरीज़ा नो की संदेश देना चाओगे मैं सारे patients नो एक कहना चाओदा है कि अपनी health नो ignore ना करो अगर आप चीनो कुछ भी unusual symptoms फील होनते है ता प्लीज डॉक्टर नो दिखाओ especially BPH वारगी condition जे तुसी early stage ते diagnosis करवा लो ताँ complications तो बचया जा सकता है उन modern treatments available ने जिना नाल, surgery या कोई भी ऐसी procedure कर दे तो बहुत simple procedures ने recovery भी fast होन दी है सो अपनी health ते focus रखो, अपने doctor ते trust करो ते proactive हो के preventive care लो क्योंकि prevention हमेशा better होंदा है डॉक्टर रेडीज द्वारा एक जनतक जागरुकता पहल करदमी इस संचार किसे medical practitioner दी सलादा बदल नहीं है किरपा करके किसे भी doctor दी सला लई अपने doctor नाल संपर्क करो हलांकि इस समगरी नू तियार करण विच सब तो वद संभब देखवाल किती गई है doctor रेडीज इस समगरी लई किसे व्यक्ती नू जवाब दे नहीं है